दोस्तों, अगर आप अपने WhatsApp के डीपी में फुल पिक नहीं लगा पा रहे हैं और आप लगाना चाहते हैं तो फिर आज आप बिल्कुल सही वीडियो देख रहे हैं। आज आपको पूरे डिटेल्स में बताएंगे कि कैसे आप अपने WhatsApp के डीपी में फुल पिक लगा सकते हैं। चलिए देखिए, यहाँ पे हम यहाँ से थ्री डॉट पे क्लिक करते हैं और क्लिक करने के बाद यहाँ से सेटिंग में जाते हैं और सेटिंग में देखिए दोस्तों, ये फुल पिक लगा हुआ है। देखिए हम टच करके दिखा देते हैं। इस तरह से आप भी अपने WhatsApp के डीपी में फुल पिक लगा सकते हैं और ये बिल्कुल नॉर्मल फ़ोटो से आपको एच डी फ़ोटो में बना के दिखाएंगे। ये फ़ोटो बिल्कुल नॉर्मल है और इसको मैंने एच डी में कन्वर्ट किया है, तो ऐसे आप भी कन्वर्ट कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो दोस्तों, चलिए हम अपने WhatsApp में डीपी लगाने के लिए थ्री डॉट पे क्लिक करते हैं और थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद सेटिंग में जाएंगे और सेटिंग में जाने के बाद देखिए यहाँ पे अभी कोई भी डीपी नहीं लगा हुआ है और मैं आपको यहाँ पे full dp लगा के दिखाएंगे। तो चलिए हम इसे यहाँ से क्लिक कर लेते हैं और क्लिक करने के बाद हम कैमरे पे टच करते हैं और टच करने के बाद यहाँ से गैलरी का ऑप्शन आता है, तो हम गैलरी को चूज कर लेते हैं और चूज करने के बाद यहाँ से ऑल फ़ोटो पे क्लिक करते हैं और क्लिक करने के बाद हम अपनी गैलरी से एक फ़ोटो ले लेते हैं कोई भी। तो चलिए हम एक फ़ोटो यहाँ से ले लेते हैं, लेकिन ये क्या, ये तो full photo आ ही नहीं रहा है। तो दोस्तों, आपके भी WhatsApp में ऐसा ही कुछ होता होगा, जो भी फ़ोटो आप पिक लगाना चाहते होंगे तो ये फ़ोटो आधा ही आता होगा। तो चलिए दोस्तों, अब हम आपको बताते हैं कि कैसे आप अपने WhatsApp के डीपी में फुल पिक लगा सकते हैं। तो इसके लिए हम अपने यहाँ से होम बटन को क्लिक कर लेते हैं और हम अपने मोबाइल के प्ले स्टोर को ओपन कर लेते हैं। जी हाँ दोस्तों, आप प्ले स्टोर का नाम सुनकर भागिएगा मत, क्योंकि आज जो मैं आपको ट्रिक बताने वाला हूँ ये बहुत ही अमेजिंग का ट्रिक है और आपको इसमें इस ऐप्स को इंस्टॉल तो कर रहा हूँ, पर जैसे ही मेरा ये काम ख़त्म हो जाएगा मैं पिक को अपडेट कर दूँगा, वैसे ही मैं इस ऐप्स को अनइंस्टॉल करके दिखाऊंगा और मेरा डीपी लगा हुआ ही रहेगा। तो आप वीडियो को पूरा देखिए। अगर आपको वीडियो अच्छा नहीं लगे तो आप डिसलाइक कर दीजिएगा, पर आप वीडियो को पूरा देखिए। तो चलिए हम यहाँ पे सर्च कर लेते हैं व्हाट्स क्रॉप डब्लू। देखिए यहाँ पे सबसे ऊपर में व्हाट्स क्रॉप आ गया है और हम यहाँ इसे क्लिक कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, इसकी जो रेटिंग है फोर पॉइंट सिक्स की रेटिंग है, चौदह एम बी की ऐप है और इसे पाँच मिलियन प्लस लोगों ने डाउनलोड किया हुआ है और ये बहुत ही बढ़िया ऐप है। इसमें कोई भी सिक्योरिटी आपका लीक नहीं होगा, ना ही कोई परमिशन देने की ज़रूरत है। तो चलिए हम इसे यहाँ से इंस्टॉल कर लेते हैं।
तो देखिए मेरा ऐप इंस्टॉल हो चुका है। तो चलिए हम यहाँ से इसे होम बटन पे क्लिक करते हैं और हम अपने फ़ोन से इस ऐप को ओपन कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे ऐप व्हाट्स क्रॉप आ गया है। तो हम इसे यहाँ से ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद बस ऐसा डायरेक्ट इंटरफेस आएगा, इसमें कोई भी परमिशन देने की ज़रूरत नहीं है आपको। <clears throat> तो हम यहाँ से इस फ़ोटो को क्लिक कर लेते हैं और क्लिक करने के बाद यहाँ पे सिलेक्ट फ़ोटो का ऑप्शन है, हम सिलेक्ट फ़ोटो को चूज करेंगे और चूज करने के बाद यहाँ से मैं आपको एक फ़ोटो लेके दिखाता हूँ जो नहीं लग पा रहा था, जो ये फ़ोटो है वो जो नहीं लग पा रहा था। देखिए इसमें नेक्स्ट का ऑप्शन है, हमें यहाँ से नेक्स्ट कर देना है, फिर नेक्स्ट कर देना है, फिर नेक्स्ट कर देना है और फिर यहाँ से क्लोज का ऑप्शन है, इसे क्लोज कर देना है। तो देखिए दोस्तों ये जो फ़ोटो है बिल्कुल अभी नॉर्मल में है और मैं आपको पूरा डिज़ाइन के साथ इस फ़ोटो को लगा के डीपी में दिखाऊंगा। तो चलिए पहले हम इसे थोड़ा सा अपने मर्ज़ी के हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। तो देखिए मैंने इसे फुल पिक है ये और मैंने ये फुल पिक को लगा रहा हूँ देखिए। और हम चाहे तो फ़ोटो को घुमा भी सकते हैं, आप अपनी मर्ज़ी के हिसाब से आपको जैसा ठीक लगता है आप वैसा कर सकते हैं। चलिए दोस्तों इसके लिए हम यहाँ से एक ऑप्शन है एडिट का, आप देख रहे हैं, इस एडिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन है शेडो का, अगर आप शेडो पे क्लिक करेंगे तो ये जो आप लाइन देख रहे हैं इसमें एक शेडो आ गया है। आप जब अपने मोबाइल में देखेंगे आपको क्लियर से दिख रहा होगा, ये पूरी लाइन में एक शेडो बन गया है। फिर हम दोबारा से एडिट पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद हम इस जो शेडो है इसमें हम बॉर्डर लगा सकते हैं वाइट टाइप का। अगर आप लगाना चाहते हैं तो यहाँ से क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद देखिए ये जो फ़ोटो है इसके साइड में एक बॉर्डर बन गया है। और बॉर्डर बनने के बाद हम इसे और भी अच्छा करना चाहते हैं तो फिर से क्लिक करेंगे एडिट पे और क्लिक करने के बाद यहाँ जो बैकग्राउंड है अगर आप ब्लर करना चाहते हैं तो ब्लर कर सकते हैं, उससे जो बैक आपका जो पीछे का बैकग्राउंड है वो ब्लर हो जाएगा। तो चलिए हम इसे देखिए, जो ये पीछे का जो बैकग्राउंड था इसके साइड में वो ब्लर हो चुका है, लेकिन अभी इसमें और भी बाकी है। अभी आप वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, इसमें और भी बहुत सारे फीचर है जो कि इस फोटो को अभी और भी ज़्यादा सुपर क्वालिटी देने वाला है। तो इसके लिए हम दोबारा से एडिट पे क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पे बैकग्राउंड में आप कलर लगा सकते हैं। तो चलिए हम कलर लगा लेते हैं। इसके लिए हम बैकग्राउंड को टच करते हैं और टच करने के बाद यहाँ पे आप जो भी कलर लेना चाहते हैं यहाँ से ऊपर नीचे करके आपको जो कलर अच्छा लगता है आप यहाँ से ले सकते हैं। तो चलिए हम पिंक कलर है, पिंक कलर ले लेते हैं और यहाँ से ओके का ऑप्शन है, ओके पे क्लिक कर देते हैं। तो देखिए जो पीछे का जो ऑप्शन है, ये जो जितना ये गोल है ये पूरा डीपी में आएगा और ये पूरा पिंक हो गया है। लेकिन अभी बाकी है, अभी इसमें और भी एडिट मैं करने वाला हूँ। तो देखिए मैं एडिट पे फिर से क्लिक करता हूँ और यहाँ पे एक है बैकग्राउंड इमेज, तो हम बैकग्राउंड इमेज को यहाँ से क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों आपको अलग अलग बैकग्राउंड में यहाँ पे आपको फ़ोटो मिलेगा। तो चलिए मैं यहाँ से कोई भी एक बैकग्राउंड चूज कर लेता हूँ। आपको यहाँ से जो अच्छा लगे आप चूज कर सकते हैं। फ़िलहाल मैं यहाँ से एक बैकग्राउंड ले लेता हूँ और बैकग्राउंड लेने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन है क्लोज का, तो हम इसे यहाँ से क्लोज कर देते हैं। क्लोज करने के बाद आप देख सकते हैं एक ही फ़ोटो आपके अलग अलग डिज़ाइन में दिख रहा है। इसमें से जो डिज़ाइन आपको ज़्यादा अच्छा लगता है आप ले सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ से एक ये ऊपर वाला जो डिज़ाइन है हम इसे ले लेते हैं और इसे यहाँ से क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद अगर हम इसमें और भी डिज़ाइन लगाना चाहते हैं तो फिर से हम एडिट पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद एक ऑप्शन है फ़ोटो फ्रेम का, हम फ्रेम यहाँ से टच करेंगे। टच करने के बाद ऐसा ऑप्शन आएगा, इसमें से जो भी फ्रेम आपको अच्छा लगता है आप फ्रेम ले सकते हैं। तो दोस्तों मैं ये फ्रेम ले लेता हूँ और इसे यहाँ से क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पे क्लोज का ऑप्शन है, फिर से इसे क्लोज कर देंगे और क्लोज करने के बाद देख सकते हैं आपका जो फ़ोटो है अलग अलग डिज़ाइन में दिख रहा है। इसमें से जो भी फ़ोटो आपको चाहिए आप यहाँ से चूज कर सकते हैं और ये पूरा डीपी में शो करेगा। तो देखिए कितने अलग अलग डिज़ाइन में आपका फ़ोटो है, आप यहाँ से कोई भी फ़ोटो को चूज कर सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ से एक फ़ोटो को क्लिक कर लेते हैं। जैसे इसमें लिखा है टुगेदर फॉर एवर, तो मैं यहाँ से इस फ़ोटो को क्लिक कर लेता हूँ और मैं यही वॉलपेपर को लगाना चाहता हूँ। आप इसमें से कोई भी लगा सकते हैं। तो चलिए हम इसे क्लिक कर लेते हैं और क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों ये यहाँ पे हमारा वॉलपेपर रेडी हो चुका है। अगर आप चाहे तो इसमें और भी कुछ लिख सकते हैं, वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा अगर ज़्यादा बताएंगे। तो यहाँ से मैं आपको इसे अपने WhatsApp के पिक में लगा के दिखाता हूँ। तो इसके लिए यहाँ पे सेव का ऑप्शन है, हम सेव पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन है सेंड टू प्रोफाइल, तो हम इसे यहाँ से क्लिक कर देंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ से हम WhatsApp में अलाउ करेंगे डीपी लगाने के लिए, तो अलाउ कर दिए। और ये देखिए दोस्तों इसमें ये लगाने के बाद इसमें एक ऐड आएगा, इसको आपको यहाँ से कट कर देना है।
कट कर देने के बाद इसमें से मेरा दो WhatsApp है, तो ये पूछ रहा है कौन से WhatsApp में हम इस डीपी को लगाना चाहते हैं। तो चलिए हम सेकंड WhatsApp जिसमें डीपी नहीं लगा था मैं इसमें क्लिक कर लेता हूँ। और क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों मैं यहाँ से इसे डन कर देता हूँ। और डन करने के बाद देखिए ये full dp जो नहीं लग रहा था वो लग गया और बिल्कुल नॉर्मल फ़ोटो था और ये पूरा डिज़ाइन में आ गया। इस तरह से आप भी अपने मोबाइल में नॉर्मल फ़ोटो को ऐसे H D super quality photo बना करके अपने डीपी में लगा सकते हैं। अब मैं इस ऐप्स को अगर मैं यहाँ से अनइंस्टॉल भी कर दूँगा तो मेरा डीपी चेंज नहीं होगा। देखिए मैं आपको लाइव अनइंस्टॉल करके दिखाता हूँ। और मैंने यहाँ से अपने ऐप को अनइंस्टॉल कर दिया जो आपके सामने इंस्टॉल किया था। तो चलिए अब हम देखते हैं कि मेरे WhatsApp में डीपी है या डिलीट हो गया। इसके लिए हम अपने WhatsApp को यहाँ से क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे डीपी मेरा दिख रहा है। दोबारा से आपको फिर दिखा देते हैं। ये मेरा WhatsApp है, थ्री डॉट पे गए, सेटिंग में गए और देखिए यहाँ पे मेरा डीपी लगा हुआ है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, ताकि ऐसे ही आने वाले इंटरेस्टिंग वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक ऐसे ही ट्रिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।